बंगाल की खाड़ी में बने डीप डिप्रेशन की वजह से मध्धे प्रदेश के कई जिलों में आज से फिर भारी बारिश का दौर शुरू होने की संभावना है, जो अगले दो से तीन दिन तक जारी रह सकता है। गुरुवार से बारिश के थमने की भी उम्मीद है। फिलहाल, मौसम विभाग ने अगले 48 घंटे के लिए मध्धे प्रदेश के कई जिलों में औरेंज और येलो अलर्ट चारी किया है, जिसमें आज 18 जिलों में भारी से बहुत ज्यादा भारी बारिश की चेतावनी दी गई है। मौसम वैग्यानिक डॉक्टर वियस यादव ने बताया कि वेस्ट बंगाल में एक्टिव डीप डिपरेशन जारखंट और चट्थिस गड़ की ओर बढ़ रहा है। इसके लाबाए इसाइसर बना हुआ है, ट्रक्लाइम, फिरोजपूर, पढ़ियाला, भल्या भुटी भी जा रही है। इसके साथ से फोकस शुलिया गया है लग्पगू। इक जिस्टम थोड़ा और करीब आजाएगा तो इसके बाद अपने पूरी वद्रुद्देश में जो चेक्टिव पर से लगे हुए रहें। इसके लगे हुए जो डेलो है, सिवनी, जवलपूर, कटनी, पन्ना, सतना, रिवा, चतरपूर और सागर में, वे हैवी रेंफॉर के चांसे बने हैं। आज सिंगरॉली, सीधी, अनुपूर, शर्डोल, उम्रिया, दिंडोरी, मंडला, बालाघाट और मेहर जिलों में अत्यथिक भारी बारिश का औरेंज अलर्ड जारी किया गया है। जबकी, रिवा, मौगंज, सतना, कटनी, जबलपूर, सिवनी, पन्ना, सागर और छतरपूर जिलों में भारी बारिश की संभावना है। जबकी, राजधानी भोपाल समेट 24 जिलों में कहीं-कहीं हलकी से मध्यम बारिश हो सकती है। मध्य प्रदेश में 17 सितंबर को सीधी, रिवा, सतना, उम्रिया, कटनी, जबलपूर, नरसिंगपूर, पन्ना, दमोह, सागर, छतरपूर, टीकमगर, निवारी और महर जिलों में औरेंज अलर्ड जारी किया है। यहां आठ हिंद से ज्यादा बारिश होने का अनुमान है। वहीं भोपाल, विदिशा, राइसिन, सीहोर, राजगर, नर्मदापुरम, पैतूल सहित 24 जिलों में येलो अलर्ड जारी किया गया है। जबकि इंद और उज्याद संभाग के लगभग सभी जिलों करज चमक के साथ कहीं कहीं हलकी से मध्यम बारिश हो सकती है। जबकि बैतूल, बुरहानपुर, खंडवा, इंद और समेत 13 जिलों में कहीं कहीं बारिश हो सकती है।